इस वक्ति खबर नर्सिंगर से आ रही है आपको बता दे तेज रफ्तार स्कूली बहन ने 22 सवार को जोड़तार मारी टककर जिसमें आपको बता दे ब्यक्ति गो प्रात्मी को प्चार के लिए गोपाल की रैफर कर दिया गया है आईए नजे डालते हैं एक बार पूरी खबर पर शेहर के करीबन 6 किलिमेटर दोली पर आपको बता दे कुदाली चोड़ के समीब सुबा एक इंपरेरियर स्कूल का वहें आनियांतत हो का परड़ गया दुर्गट नागवक्त आको बता चले इसमें स्कूल के बस में स्कूली बच्चे सवार थे जिसमें आपको बता रहे कि बच्चों को कहीं भी कोई चोट नहीं हाई है, बड़ा हास्सा हो सकता था और ये हास्से बड़ा होते ही बच्चुका है, मुताबिक स्कूली बेहन के ड्राइवर की लापरवाई से ये आदर हास्सा हुआ है, मजूद लोगों ने बताया है कि ड् बाइक जाकर तकराई है और वहां पॉलट गया है, जिसमें बाइक सवार विदूत मंडल के चेई पंकर्च पार्टिदार के साथ ही हाथ पैर की कंभी चोट की आई है, और उन्हें सीगल मुताव हॉस्पिटल में उपचार के लिए भॉबार कर दिया गया है, आए सुनते ह इनका एगर ब्यान प्राइम बेकिनिंग चैनल के लिए आप आज रिपोर्ट आप देख सकते हैं, आलम सीम वर्वा की नर्सिंगर से प्रकार की कोई खरोष तक भी नहीं है, किने बच्चे थे गाडी में सुर्ड श्कूज की गाड़ी रहती है, वो ड्राइबर के साथ साथ एक स्टाप भी होना चाहिए, इस वज़े से एक स्टाप था उसमें, बगी वो चला नहीं रहती है, आपके बच्चे भी , बच्चे तो अपने बच्चे किसी चोट तरी जब सुरक्षित है अच्छा हमने जानकर यह वता रहा है लोगवाग के बच्चे उसमें जरुद से ज्यादा भरे हुए थे रोजी आते हैं वो तो लिमिटेड बच्चे आते हैं मितलब जो डवरें पर दूसरे बच्चे आते हैं वाकि लिमिटेड बच्चे थे बच्चे सब सुरक्षित है कि यह किसकारण नहीं हुआ तो क्या सुभे बच्चों को लेकर यह ट्रेक्स गाड़ी थी स्कूल रसकी तो उसमें जो है करीब 15-16 बच्चे थे और कुदारी जोड जो पढ़ता है कुदारी जोड अपने गन्यारी रो अन्वेलेंस हुई अन्वेलेंस होने के बाद में राइट जो लेफ साइट चले जो राइट साइड राइट साइड से इदर से जो जा रहे थे अपने बाटिदार उनकी गारी से टकरा कर और पलट पलट जाने से सबी बच्चे सुरक्षिते ते किसी को कोई चोट नहीं गया और गाड़ी को अपने पुलिस कबजी ले लिया गया है और जो उनको ड्राइबर थी मोटर साइकल पाटिदार साब को अपने टीटमेंट के लिए इस्पताल भीजा गया था उनका उप्चार करके वह भी घर चले गया है अचले प्राइंब ब्रेकिंग न्यूस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले और साथ ही डेली अप्डेट पाने के लिए बैल आइकर को सेंगे